Hello friends, welcome back to my channel. अगर आपके घर में भी छिपकलियां घूमी रहती है और आप उनके कहर से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो तो मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया रेमेडी लेके आई हूँ। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमने सबसे पहले ले लेना है प्याज और लहसुन। सबसे पहले हमने क्या करना है, प्याज और लहसुन के छिलकों को इस तरीके से निकाल लेना है। छिपकलियां घर में बहुत ज़्यादा घूमी रहती है, जिनसे डर भी बहुत ज़्यादा लगता है। आपने देखा होगा कि किचन में बहुत ज़्यादा छिपकलियां घूमी रहती है, जो हमारे बर्तनों पे भी मुंह मारती रहती है, जिनसे हमें सौ तरह की बीमारियां लगने का खतरा बना रहता है। लेकिन इस तरीके के इस्तेमाल से छिपकली आपके घर में बिल्कुल भी नहीं आएगी, आपको दिखाई भी नहीं देगी। तो देखिए, मैंने प्याज और लहसुन का छिलका निकाल लिया है। chipkali ko ghar se bhagane ke liye ये बहुत ही बढ़िया तरीका है, आप इसे मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करना। अब आपने क्या करना है कि एक ग्रेटर ले लेना है और इनको अच्छे तरीके से कद्दूकस कर लेना है। प्याज और लहसुन की गंध छिपकलियों को बिल्कुल भी पसंद नहीं होती और उसे वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाती। इस रेमेडी को हम उन्हीं चीज़ों से बनाकर तैयार करेंगे जिनकी गंध छिपकली को बिल्कुल भी पसंद नहीं होती। देखिए, मैंने आधा प्याज कद्दूकस कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी कि इसी तरीके से लहसुन को भी कद्दूकस कर लूँगी। लहसुन की भी मैंने आठ या दस कलियां ले ली है, तो आधे प्याज में इतनी लहसुन की कलियां काफ़ी है। अगर आपने इस लहसुन को ज़्यादा बनाकर तैयार करना है तो आपने क्या करना है कि प्याज और लहसुन ज़्यादा ले लेना है। अब देखिए, लहसुन की कलियों को भी कद्दूकस कर लेना है। आपने लहसुन को ध्यान से कद्दूकस करना है ताकि हाथ में चोट ना लगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए, मैंने इन दोनों को कद्दूकस कर लिया है। मैंने इस सॉल्यूशन को पहले भी बनाकर रखा हुआ है, इसलिए अभी थोड़ा ही बनाकर दिखा रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आपने प्याज और लहसुन ज़्यादा ले लेना है। अब आपने क्या करना है कि एक बर्तन ले लेना है और इन दोनों का जूस अच्छे से निकाल लेना है। मैं हाथ से ही निचोड़ रही हूँ, अगर आप चाहें तो छलनी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। हाथ से इस तरह से निचोड़ने से क्या होता है कि जूस पूरा निकल जाता है, थोड़ा भी जूस वेस्ट नहीं जाता। तो आप चाहें तो हाथ से भी निचोड़ सकते हो। ये जो बेस्ट प्याज है, आपने क्या करना है कि इसमें थोड़ा सा Dettol मिला लेना है और फिर गत्ते पे रख के इन्हें किसी कोने में रख देना है। इससे भी छिपकलियाँ नहीं आएगी और आपका प्याज भी वेस्ट नहीं होगा। तो देखिए, मैंने जूस को निकाल लिया है। अब आपने एक बर्तन लेना है और इसमें डाल लेना है थोड़ा सा पानी। पानी डालने के बाद आपने क्या करना है कि एक चम्मच सिट्रिक एसिड का डाल लेना है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। अगर सिट्रिक एसिड नहीं है तो आप यहाँ पे नींबू का रस या विनेगर भी डाल सकते हो। अब जो प्याज और लहसुन का रस हमने निकाला है उसको भी हमने इसमें मिला लेना है और फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इन सब की गंध छिपकलियों को बहुत ही ज़्यादा परेशान करती है, उन्हें ये बिल्कुल भी पसंद नहीं होती। अब आपने क्या करना है कि यहाँ पे Dettol ले लेना है और दो या तीन चम्मच आपने Dettol के इसमें ऐड कर लेने हैं और फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इस तरह से हमारा बहुत ही पावरफुल सोल्यूशन बनकर तैयार है। अब आपने कोई स्प्रे बोतल ले लेनी है और इस मिश्रण को उसमें डाल लेना है। फ्रेंड्स, ये जो रेमेडी हमने बनाकर तैयार की है इतनी ज़्यादा असरदार है कि आपको अपने घर में इसे यूज़ करने के बाद एक भी छिपकली दिखाई नहीं देगी। आप इस स्प्रे को दीवारों पे, दरवाजे के पीछे, खिड़कियों के आसपास या जहां भी आपको छिपकली दिखाई दे आप इसे कर सकते हो। इस स्प्रे को एक और बढ़िया तरीका आपको यूज़ करने का बताती हूँ। आपने क्या करना है, देखिए इस तरह के बेस्ट ढक्कन तो हमारे घर में होते ही हैं, तो आपने इस तरह के ढक्कन ले लेने हैं और ले लेनी है थोड़ी सी रुई और इस रुई को हमने थोड़े थोड़े हिस्सों में तोड़ लेना है। देखिए जिस तरीके से मैंने छोटे छोटे हिस्से किए हैं आपने भी उसी तरीके से छोटे छोटे हिस्से कर लेने हैं और फिर इस रुई को इस तरीके से फोल्ड करके हमने ढक्कनों के अंदर डाल देना है। छिपकलियां अगर घर में ऐसे ही घूमी रहें तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। फ्रेंड्स, आप कहां कहां और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस कोने में देखी जाती है। इस तरीके से आप छोटे छोटे ढक्कन बनाकर तैयार कर सकते हो। अब आपने क्या करना है कि इस मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लेना है और जो हमने ढक्कन में रुई डाली है उसके ऊपर इस तरीके से इसको फैला देना है। आप इस सोल्यूशन को स्प्रे भी कर सकते हो और इस तरह से छोटे छोटे ढक्कन तैयार करके भी यूज़ कर सकते हो। आपको दो तरीके बता दिए जिस तरीके से आप इसे यूज़ करना चाहे कर सकते हो। आजकल छिपकलियां नीचे भी बहुत घूमी रहती है तो आप इसे सीधा भी उन पर स्प्रे कर सकते हो। इन सब की गंध से वो ऐसा भागेगी कि घर में कभी दोबारा मुड़ के नहीं आएगी। मैं हमेशा ही इस तरीके का यूज़ करती हूँ और मेरे घर में एक भी छिपकली दिखाई नहीं देती है। आप भी इसे मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करके देखना। तो देखिए मैंने इन ढक्कनों को भी तैयार कर लिया है। आपने जब इसे स्प्रे बोतल से स्प्रे करना है तो आपने एक बात ध्यान रखना है कि इसको इस तरीके से अच्छे से मिला लेना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। चलिए अब आपको बताती हूँ कि इन ढक्कनों का यूज़ हमने कहाँ कहाँ और कैसे करना है। जहाँ पे आपको लगता है कि छिपकलियाँ ज़्यादा आती जाती है, आपने क्या करना है कि उस एक कोने में इस तरीके से इस ढक्कन को रख देना है। आप इस तरह के तैयार किए हुए ढक्कनों को कहीं भी रख सकते हैं, छिपकलियाँ बिल्कुल भी नहीं आएंगी। हमारे घर में कई तरह के रैक वगैरह होते हैं, आपने क्या करना है कि इस तरह का ढक्कन रैक के नीचे भी रख देना है ताकि छिपकलियाँ जो है वो छिप ना पाएँ। और सबसे मेन तो है किचन। आपने क्या करना है कि किचन के चूल्हे के नीचे भी इस तरह से एक ढक्कन रख देना है। अगर आपने नीचे नहीं रखना है तो इस तरीके से साइड में भी रख सकते हो, इससे छिपकलियाँ बिल्कुल भी नहीं आएगी। और बाथरूम के एक कोने में भी इसे रख देना है। Thanks for watching.